जोहानस बर्ग में ब्रिक्स देशों के नेता शिकर सम्मेलन के लिए जुट रहे हैं दक्षिन अफरीका स्थित गांधी टॉलस्टॉय फार्म सदस्य देशों के नेताओं को एक खास संदेश देता है किस तरह से आए देखते हैं ये खास रिपोर्ट मोदी मंगलवार से शुरू होने वाली दक्षिन अफरीका और ग्रीस की यात्रा के पहले चरण के दोरान जोहानस बर्ग में 15 ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे ये सम्मेलन मंगलवार से शुरू होगा और 24 अगस तक चलेगा विदेश सचीफ विने मोहन कात्रा ने बताया कि मंगलवार शाम पियमोदी ब्रिक्स नेताओं की बैठक में भाग लेंगे इस बैठक में वैश्विक घटना क्रम पर चर्चा होनी की उम्मीद है पियम बुद्वार को ब्रिक्स शिकर सम्मेलन में हिस्सा लेंगे यह सम्मिलन ब्रिक्स देशों के बीच आपसी सहयोग भूपक्षिय पडाली में सुधार और आतंकवाद के मुद्दे पर केंद्रित होगा विदेर सची ने बताये की 24 तारिक को प्रधानमंत्री ब्रिक्स अफरिका संपर्क और ब्रिक्स प्लस डालोग में हिस्सा लेंगे उन्होंने कहा कि दक्षुन अफरिका ब्रिक्स संगतन का वर्तमान अध्यक्ष है 15 वे ब्रिक्स शिखर सम्मिलन में भारत का एक व्यापारिक प्रतिनिरी मंडल भी हिस्सा ले रहा है प्रणमंत्री ग्रीज के प्रणमंत्री के निमंत्रन पर 25 अगस को ग्रीज के लिए रवाना होंगे उन्होंने कहा कि भारत के प्रणमंत्री ने अंतिम बार 1983 में ग्रीज की यात्रा की थी विडेश चल्चिव ने बताए कि ग्रीज भारत का महत्रपुण यूरोपिय भागिदार है उन्होंने कहा कि भारत और ग्रीस दोनों न केवल आधोनिक लोगतंत्र हैं, बलकि दोनों देशों के बीच सद्यों पुराने एतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध भी हैं. प्रदहन मंत्रे नरिद मोदी की दक्षुन अफ्रीका और ग्रीस की यात्रा से देश के बीच सब्सक्राइब भी हैं. के लिए तरक्की के कई रास्ते खुलेंगे. एक और ब्रिक्स में प्यमोदी जहां बवपक्षिय मंच पर भारत के हितों की बात रखेंगे, वहीं ग्रीस में दोनों देशों के बीच संबंधों की नई उचाई प्रदान होगी.